आज की वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं कि BSNL के जो है प्लान्स नहीं पता चल पाते हैं, क्योंकि मैंने भी BSNL का जो सिम है तीन से चार महीने यूज़ किया है और मैंने उसको पोर्ट करवाने के लिए कम से कम अपने डेढ़ से दो सौ रुपये जो है वेस्ट किए हैं। जी हाँ, मेरे को क्लियर ही नहीं था कि किस रिचार्ज में जो है BSNL एसएमएस की सुविधा देता है, किस रिचार्ज में हम पोर्ट रिक्वेस्ट जनरेट कर सकते हैं, किसमें नहीं कर सकते हैं। तो काफ़ी लोगों के मन में सवाल ये रहता है कि BSNL में कौन सा रिचार्ज करें कि आप पोर्ट करा सकते हैं। तो मैंने उसके ऊपर एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी हुई है, तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बताए दे रहा हूँ कि आपको क्या क्या चाहिए कि आप BSNL का जो है पोर्ट आउट करवा सकते हैं। तो पोर्ट आउट कराने के लिए सिंपली आपके पास एक कोई अनलिमिटेड रिचार्ज होना चाहिए, उसके साथ साथ आप उसमें दस रुपये का टॉक टाइम जरूर होना चाहिए, क्योंकि जो पोर्ट रिक्वेस्ट जाती है वो टॉक टाइम वाले पैसे से ही कट के जाती है। तो मैंने सारी डिटेल जो है बता रखी है, आप वो वीडियो देख लीजिए। मेनली आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले थे कि BSNL के जो प्लान्स बिल्कुल भी नहीं क्लियर हो पाते हैं, भले उनके BSNL की जो है पोर्टल टू डॉट BSNL वाली वेबसाइट हो या B S N L dot co dot in वाली हो या B S N L dot in वाली हो। तो BSNL की वेबसाइट काफ़ी सारी है, हर सर्कल में अलग अलग इनका रेट रहता है। कोई ये नहीं है कि जियो की तरह बिल्कुल फिक्स्ड रिचार्ज है, इनका एक रिचार्ज पूरे इंडिया में लगता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। BSNL का यूपी ईस्ट में कुछ और, यूपी वेस्ट में कुछ और, बंगाल में कुछ और, जम्मू कश्मीर में कुछ और। तो इन लोग का जो है प्लान डिफर करता है, वेरी करता है। तो आपको सिंपली इनके वेबसाइट पे नहीं जाना है, क्योंकि आप ढूंढ ही नहीं पाएंगे कि आपके एरिया की वेबसाइट कौन सी है। जैसा कि आप ऊपर देख रहे होंगे तो portal two dot B S N L dot in की वेबसाइट होगी। तो इस पे आप कहीं भी जाएंगे मोबाइल रिचार्ज करने या कुछ भी जाएंगे तो यहाँ आपको कोई भी इतनी टेक्निकल चीजें इसमें दी हुई हैं कि आपको कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी सब कुछ डालना है, उसके बाद ही जो आप यहाँ से जो है कुछ ना कुछ कर सकते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, अगर आपके पास BSNL का है जो सिम है तो आपको सिंपली करना है कि आपने मोबाइल में प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए BSNL self care. ये जैसा कि आप देख रहे होंगे मेरे मोबाइल में है BSNL self care, और इसको जैसे ही मैं ओपन करूंगा इसमें देखिए अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन लिख के आ जाती है और इसमें लिखा होता है कि क्या आपका प्लान है, क्या आपका मेन बैलेंस है, सारी जानकारी इसमें लिख के आती है। फिर अगर आप इधर आएंगे पे बिल्स पे या रिचार्ज ऑप्शन पे आएंगे तो आपका नंबर ऑटोमेटिक उठा लेगा। जैसे ही आपका नंबर ऑटोमेटिक उठा ले उसके बाद यहाँ पे आप अपने मन से अगर आपको प्लान पता है, नहीं पता है तो नीचे आपको रिकमेंडेशन वाले प्लान सारे आ जाएंगे। अगर आपको रिकमेंडेशन वाले नहीं कराने तो ब्राउज अ प्लान पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको सारे प्लान्स जो इसमें दिख जाएंगे। उसमें सारा चीज क्लियर मेंशन है कि किस रिचार्ज में आपको एसएमएस मिलेगा, कितना कॉल बेनिफिट मिलेगा, कितना डेटा मिलेगा, कितनी वैलिडिटी है। ये काफ़ी अच्छा ऐप निकल गया है, बिल्कुल जियो, वी और एयरटेल के जो है ऐप को टक्कर देता है, काफ़ी अच्छा निकल गया है। इसमें जैसे ही आप रिचार्ज करेंगे इंस्टेंट आपका रिचार्ज जो हो जाएगा। मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा कि मेरे साथ एक जो है काफ़ी बड़ी दिक्कत हुई थी, अभी भी है, चल रही है, अभी पता नहीं कब तक रिजॉल्व होगी, कि आप जो है लो नेटवर्क में अगर आपका डेटा स्पीड बिल्कुल लो है तो आप BSNL का कोई भी चीज़ कहीं पे भी पेमेंट ना करिए, क्योंकि मैंने अभी ब्रॉडबैंड का बिल अपने जमा किया, मेरा इंटरनेट थोड़ा स्लो था तो मेरा पैसा तो कट गया लेकिन ब्रॉडबैंड का जो है बिल नहीं सबमिट हुआ। तो BSNL वालों ने बोला है कि आप वेट करिए 48 आवर्स, उसके बाद अगर नहीं होता तो आपको कंप्लेन करनी पड़ेगी।
वो सारी चीज़ें चलती रहती हैं। तो आप जो है लो इंटरनेट में इनका कोई भी रिचार्ज ना करें, चाहे वो मोबाइल का हो या ब्रॉडबैंड का हो। तो आपको सिंपली जो रिचार्ज का प्लान चेक करने हैं इनके BSNL selfcare app पे ही चेक करने हैं, उसके बाद जो है आपको इनका रिचार्ज करवाना है। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा कि BSNL के जो रिचार्ज के प्लान्स देखने हैं आपको इनके ऐप पे देखने हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।